Hello student, good morning. हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी खुशी की बात है कि आज पाँच सितंबर 2020 है और आज टीचर डे भी है। तो हम चाहते हैं कि हम आपको कुछ टिप्स दे दें जिससे आप उसी हिसाब से अपनी पढ़ाई करें कि जिससे आपका एग्ज़ाम में अच्छे मार्क मिले। तो पहली ये बात है कि हर विद्यार्थी को अनुशासन में रहना परम आवश्यक है। अगर आप अनुशासन में रहते हैं तो आप अपने लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। मेन चीज़ अनु, अनुशासन ये तरीका है कि अगर हम अनुशासन में रहते हैं तो किसी भी ऊंचाई को पा लेंगे, चाहे वो गवर्नमेंट सर्विस हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे कुछ हो। हम अनुशासन में रह रहे हैं तो हमारे अंदर लीडरशिप की भावना आएगी, ओनर की भावना आएगी, समस्याओं को समाधान करने की भावना आएगी कि कौन सी समस्या को किस हिसाब से समाधान किया जाए। दूसरी बात यह है कि हर विद्यार्थी को प्रतिदिन सुबह तीन बजे उठ जाना चाहिए। तीन से चार उसको अपने शरीर की क्रियाओं को करना चाहिए। उसके बाद आपको चार से लेकर छः बजे तक पढ़ना है। और चार से छः बजे तक जो आप सब्जेक्ट पढ़ते हैं वो सब्जेक्ट के नेम है मैथमेटिक्स, साइंस और इंग्लिश। ये तीन सब्जेक्ट आप प्रतिदिन सुबह चार बजे से छः बजे तक पढ़ेंगे, क्योंकि इस सुबह जो विद्यार्थी का दिमाग होता है बहुत अच्छा होता है, फ्रेश होता है और विद्यार्थी जो भी चीज़ें पढ़ता है उसे याद हो जाती हैं। छः बजे तक पढ़ने के बाद आपको ट्यूशन अगर जाते हैं तो ट्यूशन जाइए। ट्यूशन आप अगर नहीं जाते हैं तो आप स्कूल की तैयारी कीजिए। अपने बैग में अपने कौन कौन से बुक उस दिन चलेंगे उस बुक को रख लीजिए, कलम रख लीजिए, अपना बुक की जो सब्जेक्ट बनती है उसको रख लीजिए। उसके बाद आप क्या काम करेंगे, नहाइए। नहाने के बाद अगर जिस इष्ट देवता को आप मानते हैं उनकी पूजा ज़रूर कीजिए, इससे आपकी आत्मा को शांति मिलेगी। पूजा करने के बाद आप स्कूल जाइए, स्कूल में आराम से सभी टीचरों का पैर छुइए और घर से निकलते हैं जब आप तब भी अपने माता पिता का पैर छुइए, दादा दादी का पैर छुए, अपने बुआ का पैर छुइए, जो आपसे बड़े हों उनका पैर छुइए। पैर छूने के बाद स्कूल में आप जब जाते पहुँचेंगे तो टीचर का पैर छुएंगे, ये आपका परम कर्तव्य होगा।
प्रार्थना आपको कराया जाएगा, भगवान का नाम लेंगे, ये भी बहुत अच्छी बात है आपके। प्रार्थना वार्थना करने के बाद जब आपका क्लास चलता है तो क्लास में जो सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा उसको आप बहुत क्लोजली से, गहराई से आप पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद स्कूल में जो आपको होमवर्क मिलेगा, वो होमवर्क आप घर आके कंप्लीट कीजिए। कंप्लीट करने के बाद आप क्या काम करेंगे, शाम को छः बजे से लेकर के कम से कम दस बजे तक आपका सारा होमवर्क कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद आप खाना खा के सो जाइए। फिर आप जब सुबह उठते हैं तो जो हमने पहले क्रियाएँ बताई, यही क्रियाएँ आपकी होगी। उसके बाद आपको देखना ये है कि कल ट्यूशन में या स्कूल में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा। अगर स्कूल में कल तीसरा लेसन पढ़ा, पढ़ाया जाएगा तो आपको तीसरा लेसन घर से ही पहले बढ़िया से पढ़ करके, सरसरी निगाहों से देख करके, हेडिंग वाइज पढ़ करके आपको स्कूल में जाना है। अगर आप ये काम कर रहे हैं कि कौन सा चैप्टर कल पढ़ाया जाएगा, उसको आप घर से पढ़ के जा रहे हैं तो तीस से चालीस परसेंट आपको जानकारी हो जाएगी। जब आपको टीचर वो चैप्टर पढ़ाएगा तो आपको सत्तर से अस्सी या नब्बे परसेंट तक नॉलेज हो जाएगा। फिर आप आकर के घर एक बार और रिवीजन करते हैं तो आपको बढ़िया से तैयार हो जाएगा। यही क्रियाएँ आप प्रतिदिन करते हैं तो आप अपने लाइफ में हर सब्जेक्ट को बहुत इजी मानेंगे, चाहे वो मैथमेटिक्स होगा, चाहे वो साइंस होगा, चाहे वो इंग्लिश होगा या अदर सब्जेक्ट चाहे जो हो। हम आप चाहते हैं कि प्रतिदिन आप जो चैप्टर आपके विद्यालय में पढ़ाया जाए वही बढ़िया से आप उसको घर पे पहले पढ़ लीजिए, दोहरा लीजिए, रिवीजन कर लीजिए। उसके बाद आप वहाँ जाएँगे तो टीचर जब आपको पढ़ाएगा तो बहुत आसान लगेगा, समझने में भी लगेगा। एक अच्छा विद्यार्थी प्रतिदिन अपनी जो स्कूल में उसकी पढ़ाई जाती हैं या पढ़ाई जाएँगी उन सबको आकर के रिवीजन करता है और पहले से पढ़ के जाता है। तो मैं चाहता हूँ स्टूडेंट, इन सब नियम का अगर आप फॉलो करते हैं तो आप ज़रूर से ज़रूर अच्छे मार्क से पास होंगे और आपको सम्मान भी मिलेगा और आपको टीचर, समाज, आपके गार्जियंस, आपके बड़े लोग सब आपको पसंद करेंगे, लाइक करेंगे। और आपका एक कर्तव्य और है कि आप अपने छोटों वालों को भी बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सम्मान देंगे उनसे, क्योंकि छोटे बच्चों का नॉलेज कम रहता है। अगर वो आपसे छोटा है, आप बड़े हैं, तो आप उसको जितने प्रेम और लगाव देंगे, नॉलेज मतलब उस आपके पास जो जानकारी है उसको आप बताएँगे तो वो भी आपसे कुछ ना कुछ सीखेगा। तो ठीक है स्टूडेंट, अगला वीडियो जब हम आपके लाइफ के बारे में बताएँगे तो उसमें और तमाम प्रकार की जीवन के जो स्टूडेंट लाइफ में जो तमाम प्रकार के टिप्स हैं कि किस हिसाब से विद्यार्थी को रहना चाहिए, कहाँ पर किस हिसाब से रहना चाहिए, उन सब के बारे में हम बताएँगे। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद स्टूडेंट। अब हम अगला वीडियो जब आपको बताएँगे तो उसमें हम सारे डिटेल्स आपको विद्यार्थी क्या क्या लक्षण होते हैं ये सब पूरा अच्छा से बताएँगे।